केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस साल का केंद्रीय बजट 2022 पेश किया है। विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के अध्यक्ष सुरेश राठी ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा, बजट का और विदर्भ का तालमेल करना होगा, साथ ही बजट से विदर्भ को क्या मिल सकता है इसे तलाशना होगा।
विदर्भ इंडस्ट्री एसोसिएशन के अध्यक्ष सुरेश राठी द्वारा आज के बजट प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि बजट और विदर्भ का तालमेल करना होगा और आज की बजट से विदर्भ को क्या मिलता है उसे तलाशना होगा।
आ, मुझे लगता है कि बजट और विदर्भा का थोड़ा तालमेल बैठाना होगा और अभी हम लोगों ने जिन पॉइंट्स को नोट किया, आज हमारे जितने भी वक्ताओं को हमने बुलाया है, हमने हर एक से रिक्वेस्ट किया था कि आप इस बजट को देखें और इंडिया के लिए तो है ही है, बट इसका स्पेसिफिक एनालिसिस अभी जो चल रही है अंदर भी, उसमें हर एक वक्ता को रिक्वेस्ट किया गया कि वो इसमें विदर्भा के लिए क्या ये तलाशे और हम चाहते हैं कि हम डिटेल एनालिसिस करें और विदर्भा के लिए उसको बाहर लाएं। मुझे इसमें दो अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा नज़र आती है। एक तो है कोऑपरेटिव, एग्रो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, जिसमें अभी टैक्स रेट भी कम हुआ है, तो अगर हम ये बनाएंगे तो मुझे लगता है कि ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा ले पाएंगे। और दूसरा डिफेंस बिजनेस, जो जिसके लिए कि ऑलरेडी हमारे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऑलरेडी हमारे पास बड़ी कंपनी है जिसका मार्गदर्शन है, ऑलरेडी सरकार ने डीआरडीओ को ओपन अप कर दिया कि हम उनकी टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं। ऑलरेडी सरकार हम, हमारे, हमने हमारे पास यहाँ ज़मीन है, ऑलरेडी यहाँ पे एक क्लस्टर अप्रोच बनाने की बात है जिसमें कि हम कॉमन फैसिलिटीज़ एक जगह लगाने की बात करें। अगर सब लोग आएंगे साथ में तो वी आई की अपील रहेगी कि आप हम सब साथ में आए और हम इसको जल्दी से जल्दी क्रिएट करें, ताकि जो 68% ऑफ डिफेंस बजट है जो अब इंडिया में ही खर्च करना का वादा किया सरकार ने, वो अब हमारी कंपनीज को मिलेगा। डिफेंस वाले बहुत ओपन अप हो चुके हैं, वो अब सारी इन्वेंशंस को जल्दी जल्दी प्राइवेट लोगों को दे रहे हैं। खोज उनकी है डीआरडीओ की, लेकिन वो प्राइवेट जो इन्वेस्टर्स आएंगे उनको दे करके और उनसे वो सारे इक्विपमेंट्स बना करके और भारतीय डिफेंस के लिए यूज़ करना चाहती है और एक्सपोर्ट भी करना चाहती है। तो ये बहुत अच्छी बात है, हमें विदर्भा में इसका फ़ायदा लेना चाहिए।
कुछ निर्णय बहुत ही अच्छे लिए गए हैं, जिसमें क्रिप्टो करेंसी है, डीआरडीओ को खोल दिया गया है उनकी टेक्नोलॉजी का उपयोग करने के लिए। कई अच्छे निर्णय इस बजट में लिए गए हैं। ऐसी प्रतिक्रिया सुरेश राठी द्वारा दी गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN news, nagpur.